साथियों, आज अपन यहाँ बात कर लेते हैं कि जो आपकी इकतीस हज़ार पदों की विज्ञप्ति है वो कब तक जारी कर दी जाएगी, क्या पचास हज़ार पद बढ़ाए जाएंगे या नहीं बढ़ाए जाएंगे, बिल्कुल प्रूफ के साथ। और सबसे बड़ा सवाल ये है कि नई REET है वो आपको कब तक 2022 में देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो साथियों, मैंने एक जानकारी आपको पहले भी बताया था कि भाई क्या REET के पद बढ़ सकते हैं या नहीं बढ़ सकते, ठीक। लगभग मैंने बीस दिन पहले बताया था। और देखो भाई, मैं तो यही चाहता हूँ कि जो सरकार है वो बिल्कुल पचास हज़ार पद करने चाहिए, क्योंकि इस भर्ती को लंबा समय हो चुका है और बेरोजगारों की जो मांग उठी हुई है उसे सरकार को ध्यान देना चाहिए, ठीक है ना। तो साथियों, अपन यहाँ पहले बात कर लेते हैं, क्या इसकी जो विज्ञप्ति है इस सप्ताह में जारी की जाएगी या नहीं, यानी इस दिसंबर माह में। देखो साथियों, जहाँ तक मेरा आकलन देखने को मिल रहा है कि आपकी जो विज्ञप्ति है वो भाई जनवरी में देखने को मिल सकती है ना, फर्स्ट वीक के आसपास, ठीक है। और सबसे दूसरा सबसे बड़ा सवाल और ये है, क्या पचास हज़ार पद बढ़ाए जाएंगे या नहीं बढ़ाए जाएंगे। देखो दोस्तों, मैं आपको इस जानकारी से अवगत पहले भी करा चुका हूं और मैं आपको पुनः करवाना चाहूँगा कि देखो, जो नए शिक्षा मंत्री जी आए हैं वो भी यही चाहेंगे कि उनके कार्यकाल में एक REET भर्ती और हो और उसमें पदों की संख्या क्या हो, काफ़ी हो, ठीक है ना। तो ऐसा लग रहा है कि पचास हज़ार आपके पद तो खैर नहीं होंगे, हाँ कुछ मात्रा में पदों की संख्या बढ़ाई जा सकती है, चार या पाँच हज़ार पद, ठीक है ना, मुझे ऐसा लग रहा है। लेकिन ज़्यादा संभावना ऐसी दिख रही है कि भाई आपकी जो REET है वो इकतीस हज़ार पदों पर ही होती हुई नज़र आएगी, ठीक है साथियों। ये सूचना देते हुए मुझे बड़ा दुख होता है, क्योंकि हमारे जो बेरोजगार है दिन रात जो इतनी मेहनत कर रहे हैं, इतनी सर्दी के अंदर अपना आंदोलन कर रहे हैं, हमारे उपेंद्र यादव भाई साहब ने जी जान लगा रखी है, लेकिन सरकार को ये सोचना चाहिए कि भाई बेरोजगारों की जो आवाज़ है, उनका जो हक बनता है कि भाई इतने पद तो होने ही चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों, हो सकता है देखने को मिल भी सकते हैं, लेकिन नहीं भी मिल सकते हैं। लेकिन मेरा जो अनुमान ये कहता है कि यदि पद बढ़ेंगे तो बहुत ही कम मात्रा में पद बढ़ेंगे, लेकिन ये है ना बढ़ने से तो अच्छा, ना बढ़ने से तो अच्छा है कुछ पद बढ़ जाएँ, वो ही बहुत ही अच्छा है, ठीक है। अच्छा, ये दोस्तों अपन यहाँ बात कर लेते हैं कि भाई जो नई REET आपको 2022 में देखने को मिलेगी वो आपको कब तक देखने को मिल सकती है। देखो साथियों, मान कर चलना जो नई REET आएगी वो आपकी लगभग सितंबर से पहले बिल्कुल भी आपको देखने को नहीं मिल सकती। सितंबर के बाद ही आपका उसका नोटिफिकेशन है वो जारी किया जा सकता है, ठीक है, क्योंकि अभी तो इसी भर्ती में काफ़ी लंबा समय लग जाएगा, ठीक है ना, ज्वाइनिंग मिलने में भी इसमें समय लगेगा, ठीक है। तो कुछ अभी अहम फैसले आने बाकी हैं, उस उनका फैसले जैसे आएगा तभी ये भर्ती क्या है आगे पूर्ण रूप से कंप्लीट हो जाएगी। तो कहने का मतलब जो था मैंने वो बता दिया। चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, धन्यवाद।